नमस्कार, मेरा नाम डक्टर जितेंट पांडे है और मैं उत्राखन मुक्त विशिव द्याले के कंप्यूटर साइन्स डेपार्टमेंट में असिस्टन प्रोफेसर की रूप में कारिय रत हूँ आज हम चर्चा करेंगे जनरेशन्स अफ कंप्यूटर के बारे में इस लेक्चर को देखने और सुनने के बाद आप कंप्यूटर के विकास के क्रम में कंप्यूटर की प्रत्येक पीडी में इस्तमाल होने वाली टेक्नलोजी का वर्णन कर पाएंगे इसके अतिरिक आप अपनी आवशक्ताओं के अनुसार विभिन प्रकार के कंप्यूटर सिस्टम्स का मुल्यांकन कर पाएंगे कंप्यूटर के शुरुवाती दौर में आज की तरह कंप्यूटर नहीं थे शुरुवात में बहुत बड़े भारी और महेंगे कंप्यूटर हुआ करते थे समय के हिसाब से कंप्यूटर में कहीं बदला हुए इन बदलावों से कंप्यूटर की नई पीडियों का जन्म होने लगा हर PD के बाद computer के आकार प्रकार, कारिप्लनाली इवं कारिक्षमता में भी सुधार हुए तब जाकर आज के समय का computer का निर्मान हुआ computer के इसी काल चकर को अलग-अलग पीडियों में बाटा गया है जो इस प्रकार है हम चर्चा की शुरुवात first generation of computer से करेंगे computer की प्रथम PD की शुरुवात 1940 से 1950 के बीच की मानी जाती है इन शुरुवाती computer हों में विशाल vacuum tube शामिल थे जो की light के बल्ब के समान थे इनका मुख्य उद्देश transmission के लिए कमजोर संकीतों को मजबूत करना था ये vacuum tube स्विच के रूप में बिजली के त्वरिट प्रभाक्यों शुरू और बन करने के कारी करते थे स्विच की दो position on और off machine language के 0 और 1 की अवधाना पर आधारित थी on और off की combination ने एक प्रकार की machine language का निर्मान किया जिसका इस्तमाल information processing के लिए किया जा सकता था पहला computer जिसका नाम Mark 1 था इतना बड़ा था कि उसे रखने के लिए कि स्टीडियम के बराबर की जगह की आवशक्ता थी कहा जाता है इसको बनाने के लिए 500 मील से अधिक तार का इस्तमाल किया गया था अपने समय के हिसाब से ये computer बहुत powerful था और उस समय जिन mathematical problems को normally हल करने के लिए 40 घंटे लगते थे Mark 1 उन्हें 20 सेकंड में हल कर देता था इसका उपयोग द्यूतिय विश्विध्यों के दौरान US नीवी दौरा strategic military mathematical problems को हल करने के लिए किया गया विज्ञानिकों ने इस computer का इस्तेमाल मौसम के pattern का अनुमान लगाने हवाई जाज के design में समस्याओं का विसलेशन करने के लिए जैसे कारियों के लिए किया प्रथम PD का अगला computer है ENIAC अर्थार electronic numerical integrator and computer जो की Mark 1 का advanced version है इसकी processing speed Mark 1 से लगभग 1000 गुना जादा थी ENIAC लगभग 80 feet लंबा और 3 feet चौड़ा था और इसमें लगभग 18,000 vacuum tube का इस्तेमाल किया गया दुरभाग्यवश vacuum tube बहुत गर्म होती थी और इनको ठंडा रखने के लिए air condition room की आवशकता होती थी जिसमें बहुत बिजली खर्च होती थी इसके अलावा यह tube अक्सर खराब हो जाती थी जिन्हें अक्सर बदलने की ज़रूरत पड़ती थी अतहर इनका उप्योग और अनुरुक्षन बहुत महेंगा था ENIAC के बाद प्रथम PD का अगला computer यूनिवक अर्थाद यूनिवर्सल आटमेटिक computer था जिसमें लगबख 5000 कॉम्पैक्ट वेक्यूम ट्यूबों का इस्तमाल किया गया जो की ENIAC जिसमें 18000 वेक्यूम ट्यूबों का इस्तमाल होता था से काफी कम थी प्रथम PD के computer में डेटा को स्टोर करने के लिए magnetic drum का इस्तमाल किया जाता था computer की दूसरी PD की शुरुवात 1950 से 1960 के बीच की मानी जाती है दूसरी PD के computer में वेक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर ने ले ली थी जो की वेक्यूम ट्यूब के मुकाबले आकार में कई गुना छोटा होता है इसके इस्तमाल से computer का आकार बहुत छोटा हो गया इसके अलावा transistor वेक्यूम ट्यूब के तुलना में बहुत सस्ता था गर्मी उत्सरजित नहीं करता था तथा vacuum tube के तुलना में खराब बेकम होता था अंतरिक श्यात्रा को संभव बनाने के लिए दूसरी PDK कम्प्यूटर का इस्तमाल हुआ जहां प्रत्थम PDK कम्प्यूटर में machine language का इस्तमाल होता था जिसे program करना बहुत कठिन होता था दूसरी PDK कम्प्यूटर में high level languages जैसे photon, Algol और COBOL का इस्तमाल होता था जो कि किसी natural language की तरह थी तथा जो छोटे एंग्रेजी शब्दों जैसे add, subtract, multiply आदिका प्रियोग करती थी इस PDK कम्प्यूटर में hardware एवं software को develop किया गया जिसके अकारान प्रोग्राम को store और retrieve करना संभव हो पाया कम्प्यूटर की तीसरी PDK की शुरुवात 1960 से 1970 के बीच की मान जाती है यहाँ आते आते transistor की जगें integrated circuit यानि IC ने ले ली सिलिकॉन की एक चिप में लाखों छोटे transistor को एकी करत कर IC का निर्मान किया गया और इस प्रकार कम्प्यूटर का आकार बहुत छोटा हो गया तथा इन कम्प्यूटर की calculation speed माइक्रो सेकिंड से नेनो सेकिंड तक आ गई इसके अतिरिक्त कम्प्यूटर की कारीशंता में कई गुना वृद्धी हुई तथा कीमत भी बहुत कम हुए इस PD के दोरान नए input और output devices का निर्मान किया गया था कीबूड, monitor और mouse ने कम्प्यूटर को अधिक user friendly बनाया एक mainfin computer में data को input करने के लिए पंच काट के विशाल धेर की आवशक्ता को समाप्त कर दिया इसके अतिरिक्त computer के output को computer की विशाल screen पर पढ़ा जा सकता था तथा जरूरत पढ़ने पर कागज में print भी किया जा सकता था computer की चौथी PD की शुरुवात 1970 से 1980 के मध्धी की मानी जाती है चौथी PD के computer में silicon chip का आकार घट कर एक pencil eraser के आकार के बराबर हो गया चबकि इसकी कारिशमता में कई गुना इजाफा हुआ microprocessor चौथी PD के computer में आने लगे थे इससे computer के आकार एवन दाम कम हो गया और कारिशमता बढ़ गई microprocessor एक ऐसा digital electronic device है जिसमें लाखों transistor को integrated circuit या IC के रूप में प्रियोग कर तैयार किया जाता है इससे computer के central processing unit की तरह भी काम लिया जाता है integrated circuit के अविश्कार से ही आगे चलकर microprocessor के निर्मान का रास्ता खुला microprocessor के आस्तित्तों में आने से पूर्व CPU अलग-अलग electronic components को जोड़ कर बनाये जाते थे जो की size में बड़ा होता था तथा उसकी processing speed भी कम होती थी इस generation के computer के magnetic disk की जगे semiconductor memory ने ले ली साथ ही उच्च गती वाली network का विकास हुआ जिनने आप LAN और WAN के नाम से जानते हैं operating system के रूप में users का परिचे पहली बार MS-DOS से हुआ साथ ही कुछ समय बाद Microsoft Windows भी computer में आने लगी जिसकी वज़े से multimedia का प्रिचलन प्रारंभ हुआ इसी समय सी भाषा का भी विकास हुआ जिसने प्रोग्रामिंग करना और आसान हुआ इस PD के दौरान चिप निर्माता कंपनी Intel द्वारा Silicon Chip तक्नीक का इस्तमाल किया गया था IBM के साथ साज़ेदारी में Intel ने पहले micro computer या personal computer का निर्मान किया कुछ साल बाद Apple ने Motorola के साथ मिलकर Intel की प्रतिस परदा करने के लिए Macintosh पेश किया इस अविधी के दौरान नई एवं programming करने की दृष्टी से सरल computer languages जैसे Pascal सी आधी विक्सित हुई इसके अतिरिक compiler का विकास हुआ जिसकी मदद से प्रोग्राम को lower level language से रुपांतरित किया जा सकता था इसी दौरान Unix operating system भी विक्सित किया गया computer की पाँचवी PD की शुरुआद 1980 के मध्य से 1990 के बीच की मानी जाती है इस PD का लक्ष उन उपकरनों को विक्सित करना था जो मनिश्ट से उसकी प्राकर्टिक भाषा जैसे हिंदी अंग्रेजी आदी में आदेश प्राप्त कर मनिश्ट से के समान अपने बुद्धी विवेक से कारी संबादित कर सके इसके अतिरिक्ट यह computer अपने आप सीखने एवन स्वयम का प्रबंधन करने में सक्षम है और इसका इस्तमाल computer और user के बीच user की natural language में communication के लिए होता है artificial intelligence या AI भाषाओं के रूप में इस्तमाल की जाने वाली कई programming भाषाएं जैसे prologue और lisp विक्सित की गई ultra large scale integration, optical disk जैसी चीजों का प्रयोग इस PD में किया जाने लगा जिससे कम से कम जगह में अधिक से अधिक data store किया जाना संबह हो पाया internet, email, worldwide web का विकास भी इसी दोरान हुआ computer की शटी PD की शुरुआत 1990 के मध्धि के बाद से मानी जाती है इस यूग में computer एवं video games की शुरुआत हुई क्योंकि 1998 के आसपास बहुत लोग प्रिये हुए Nintendo GameCube, Sony PlayStation 2 और Microsoft के Xbox को सभी उम्रे के खेल प्रेमियों दोरा हातो हात लिया गया computer की विपन जनेरेशन में इस्तमाल होने वाली technology को इस diagram के माधियम से प्रदर्शित किया गया इस lecture में हमने जाना कि computer के विकास के क्रम में इसके design और technology में क्या-क्या बदलाव आए अगले lecture में हम computer के विभिन प्रकारों के बारे में चर्चा करेंगे धन्यवाद